नारी शक्ति के दो अलग अलग रूप serial patiala babes में भी देखने को मिल रहे हैं। बबीता और मिन्नी माँ बेटी भी हैं और बेस्ट फ्रेंड्स भी हैं। बबीता मिन्नी की ताकत है तो मिन्नी बबीता को हौसला देती हैं। और आज अपनी लाइफ की स्पेशल वुमेन के लिए मिन्नी ने प्लान किया है कुछ स्पेशल, आप भी देखिए।
वैसे तो हर दिन नारी शक्ति को सलाम करने का दिन है, लेकिन जब इंटरनेशनली एक खास दिन वुमेन्स के नाम डेडिकेट कर ही दिया गया है तो इस सुनहरे मौके का फायदा serial patiala babes की मिनी ने भी खूब उठाया है। और आज मिनी अपनी babes यानी ममा के लिए लेकर आई है sweet surprise.
Hello everyone, तो आज हम U Me Aur Tv के साथ वुमेंस डे मना रहे हैं एंड uh, जैसे आप सब जानते ही हैं, मेरे लिए मेरी बेब से बढ़कर कोई नहीं है। So she is the most important woman in my life. तो आज मैं babes के साथ ही वुमेंस डे मना रही हूँ। Babes, want to say something on Women's Day?
Uh, I just want to say every woman happy Women's Day.
Yes.
और just know and realize how much powerful you all are. तो ये बहुत ही स्पेशल डे है सेलिब्रेट करने के लिए हमारा वुमेनहुड, और, uh, हम सबको जानना चाहिए। uh, ये सब जानते हैं, uh, जैसे कि अब बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसमें, uh, वुमेन खुल कर आ रही हैं, अपनी बातें रख रही हैं, ऐसे बहुत मोमेंट्स आए हैं पिछले कुछ समय में।
Yes.
तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही अच्छा युग है, सदी है, जहाँ पे वुमेन के एम्पावरमेंट को जाना जा रहा है, पहचाना जा रहा है, उसे वैल्यू दी जा रही है। तो let's celebrate this moment and
And, uh, celebrate करने के लिए हम स्टार्ट करेंगे एक छोटी सी केक कटिंग के साथ। So here it is, see, happy Women's Day. Bake, see babes, क्या अच्छा केक लाई हूँ मैं। Happy Women's Day.
Womanhood को सलाम, नारी शक्ति को प्रणाम। वैसे तो आज का दिन वुमेन्स के नाम कर दिया गया है, फिर भी अभी कुछ ऐसे बदलाव हैं जो लेडीज के हक में होने चाहिए। तो अशनूर, औरतों के हक में आप क्या बदलाव लाना चाहती हैं?
I guess मैं यही बोलना चाहूँगी कि that's what our show is also about, empowering, empowering women. Um, one thing जो मैं रियली बदलना चाहूँगी इज़ कि, um, you know, after divorce जब, um, मेल शादी करते हैं तो उतनी बातें नहीं होती, but when a divorcee woman, uh, looks for somebody else, तो, uh, उनके कैरेक्टर पे, उनकी इतनी सारी चीज़ों पर जो भी सारी बातें होती हैं, वो I guess that's really disturbing in our society. And I guess, uh, everybody has equal potential, uh, to do their best.
तो बस डटे रहिए we are almost there to the equality and more power to you women.
Ashnoor, serial वाली ममा को तो आपने सरप्राइज़ दे दिया, लेकिन अपनी रियल मॉम के लिए आपकी क्या प्लानिंग है?
Uh, मेरा वुमेंस डे तो जाने वाला है पढ़ाई में क्योंकि मेरे बोर्ड्स हैं। <laughs> तो मैं पढ़ूँगी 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 but yes I am surely gonna do something special because जैसे मिन्नी के लिए उसकी babes है अशनूर के लिए भी उसकी मॉम है the most important woman in my life जिनकी वजह से मैं हूँ जिनके I don't know I can't describe my love for her
I know this is a true love. You can't describe it.
I can't describe my true love for yeah.
She has gone speechless because of course. हाँ।
मैं इतना यूजुअली बोलती हूँ but when it comes to describing feelings to my mom I don't get words.
जब मम्मी की बात आती है। I know.
So I love you and uh, love to all the women out there. More power to you guys.
परिधि, आप अपने सीरियल में एक ऐसी औरत का किरदार निभा रही हैं जो अपने हक के लिए अपने पति को भी तलाक देने जा रही हैं, लेकिन बहुत सी औरतें आज भी हमारे समाज में हैं जो दुखी होते हुए भी अपनी शादी को तोड़ने का फैसला नहीं लेती। उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
बहुत ही मुश्किल डिसीजन होता है। ऐसा नहीं है कि मैं अ, उन सब वुमेन को कहूँगी कि ले लो divorce. I think it's it's a long process, but of course आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा कि आपकी लाइफ के लिए क्या ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आप अपने आप को उम, किस जगह पे देखना चाहती हैं। आप चाहती हैं कि ये सेक्रीफाइस के साथ हर दिन बिताएं, उस दर्द के साथ जिएं जिस दर्द के साथ आप जीती जा रही हैं, तो ये आपका डिसीजन है। बट अगर आप चाहती हैं कि आपकी ज़िंदगी बेटर हो, बेहतर हो, वो आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा, आपको खुद इवेल्युएट करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि सिर्फ डिवोर्स तो एक मैटर है, ऐसे बहुत सारी बातें हैं। इनफैक्ट इनफैक्ट ये भी होता है कि फैमिली में हो सकता है कि आपको वैल्यू नहीं मिल रही है जो आप डिज़र्व कर रहे हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ होती है, हाउसवाइफ अपनी ज़िंदगी में जिस चीज़ों से गुजरती है, उन सब चीज़ों के लिए सबसे ज़रूरी है आवाज़ उठाएं, अपनी बात कहें, अपनी दिल की बात कहें, उसमें झिझके नहीं, उसमें शर्माए नहीं, उसमें ये मत सोचिए कि लोग क्या कहेंगे, गलत तो नहीं होगा। अगर जो आपको सही लगता है तो सबसे पहला कदम है, मैं कहना चाहूँगी, बोलें। जैसा बबीता ने किया, उसने बोलना शुरू किया, उसने अपनी दिल की बात कहना शुरू की और धीरे-धीरे मिन्नी के सपोर्ट से उसने वो हर मुकाम को हासिल किया जो उसके लिए इम्पॉसिबल था। बट बोलना बहुत ज़रूरी होता है।
And most important, guys, love yourself and celebrate your womanhood.
मुंबई से ज़ारा खान की रिपोर्ट, E24।